हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं staad pro की ट्यूटोरियल सीरीज़ जिसमें बेसिक टू ADVANCE होगा। ये मैं पहले भी अपलोड कर चुका हूँ, लेकिन पहली वाली वीडियो में ऑडियो नहीं था, तो इस बार हम दोबारा ये सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं बेसिक टू ADVANCE, और इसमें ऑडियो, हिंदी ऑडियो भी होगा और इंग्लिश ऑडियो भी होगा, यानी कि इसकी दो प्लेलिस्ट बनेगी, एक प्लेलिस्ट होगी हिंदी और दूसरी प्लेलिस्ट होगी इंग्लिश वीडियो की। तो स्टार्ट करते हैं। ये staad pro का आइकन है। Staad Pro, STAAD means structure analysis and design, Pro means professional, V version eight I, और ये बेंटली कंपनी का है। तो इसका आइकन आप देख सकते हैं, इस पर डबल क्लिक करना है हमें। थोड़ी वीडियो फास्ट होगी जिससे बोरियत ना हो। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं I S code है। जैसे कि आपको पता है कि हम जो भी स्ट्रक्चर डिज़ाइन करते हैं वो किसी I S code की गाइडलाइन को फॉलो करके करते हैं। तो हम इंडिया में हैं तो इंडिया की I S code use करेंगे, उसकी गाइडलाइन को फॉलो करेंगे, और हम यहाँ से एक्टिवेट किया हुआ है इंडियन डिज़ाइन कोड। यहाँ पे कुछ हेल्प्स हैं स्टैट की, इनको बाद में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे रिसेंटली जो काम किया गया है वो फाइलें हैं। जब आप फर्स्ट टाइम इसको यूज़ करेंगे तो यहाँ पे कुछ नहीं आएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका न्यू प्रोजेक्ट और अदर इंफॉर्मेशन। तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है, स्पेस। यहाँ पे देखिए चार टाइप के स्ट्रक्चर हैं। यहाँ पे हम किस टाइप का स्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है स्पेस मतलब थ्री डी स्ट्रक्चर, प्लेन मतलब टू डी स्ट्रक्चर, ये होता है थ्री डी, ये होता है टू डी, और आपका फ्लोर मतलब होता है स्लैब, और आपका ट्रस जैसे कि आपको पता है ट्रायंगल स्ट्रक्चर होते हैं, बेंडिंग और शेयर फोर्स जीरो होती है। तो ये तीन टाइप चार टाइप के स्ट्रक्चर हैं, जो भी आपको बनाना है सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने स्पेस सेलेक्ट किया है। वैसे आपको एक बात बता दूं, आप प्लेन में जाकर इसको अंदर जाके बाद में कन्वर्ट कर सकते हैं स्पेस में, फ्लोर में जाके उसको ट्रस में कन्वर्ट कर सकते हैं, या स्पेस को फ्लोर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैं स्पेस में जाता हूँ, यहाँ पर टाइटल डालता हूँ डे वन, और यहाँ पे जहाँ पर फाइल को सेव करना है उसके बाद आता है यहाँ पे यूनिट्स। तो लेंथ आपकी मीटर में है और फोर्स आपका किलो न्यूटन में है, आप चेंज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट, उसके बाद ये ऑप्शंस आते हैं आपके सिक्स ऑप्शन। फर्स्ट ऑप्शन है बीम, यानी कि आपका जो माउस का कर्सर है वो एक्टिवेट होगा बीम बनाने के लिए, जहां पर भी आप क्लिक करोगे वहां पर बीम बन जाएगा, ठीक है। अगर आप ऐड प्लेट ऑप्शन लेते हो, अगर आप ऐड प्लेट ऑप्शन लेते हो तो सीधा वो स्लैब बनाएगा, ठीक है। ऐड सॉलिड ऑब्जेक्ट लेते हो, अगर माउस से क्लिक करोगे तो कोई सॉलिड ऑब्जेक्ट बनाएगा वो, ठीक है, इस तरह से कोई सॉलिड ऑब्जेक्ट। और अगर आप लेते हो स्ट्रक्चर विजार्ड, तो स्ट्रक्चर विजार्ड का मतलब है कि एक एप्लीकेशन खुलेगी जहाँ पे पहले से कुछ मॉडल बने होंगे, आप उनको एडिट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग और इंपोर्ट कर सकते हो staad pro में।
एडिट इंजीनियरिंग इंफॉर्मेशन, इसका मतलब है कि आप इंजीनियर की इंफॉर्मेशन, प्रोजेक्ट का नाम, कॉन्ट्रैक्टर का नाम, इंजीनियर का नाम, प्रोजेक्ट की ड्यूरेशन, टाइटल, ये सब आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो यहाँ पे और इसमें भी सेम चीज़ है कि ऐड बीम में जाने के बाद हम इसमें से कोई भी ऑप्शन एक्टिवेट कर सकते हैं। तो ऐड बीम पे क्लिक क्लिक किया और फिनिश किया हमने, ठीक है। अब देखिए हमारा माउस ब्लिंक कर रहा है, उससे पहले कुछ और हम डिस्कस करते हैं। ये जो है ग्रिड है और ये टू डी है, देख सकते हो आप, ये एक्स है और ये आपका हाइट वाई में है इसकी, ठीक है, और इसकी जो विड्थ है वो जेड में। अब ये टू डी है जिसका टेन बाय टेन स्पेन है, टेन बाय टेन का स्पेन है और हर एक स्पेसिंग वन मीटर है। इसको एडिट कर सकते हैं, इसका व्यू चेंज कर सकते हैं, इसकी स्पेसिंग चेंज कर सकते हैं, आप नंबर ऑफ स्पेसिंग चेंज कर सकते हैं इस ग्रिड को, ठीक है। इस ग्रिड का ये फ़ायदा है कि अगर हमने ऐड बीम कर्सर माउस का लिया हुआ है तो देखिए माउस ब्लिंक कर रहा है और मैं कहीं पर भी क्लिक करूँगा तो वहाँ पर बीम बनते जा रहे हैं, ठीक है। अगर मैं एस्केप बटन दबा प्रेस करूँगा, ई एस सी जो आपके कीबोर्ड में होता है कॉर्नर में बटन, इससे आपका वो नो कर्सर नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। ये नॉर्मल कर्सर हो गया। इसके बाद ये तो ग्रिड हो गई, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे कुछ आपका आइकन्स है और यहाँ पे कुछ आइकन्स है, मेनू बार है और ये आपकी वर्किंग विंडो है, ये आपकी पूरी वर्किंग विंडो है। और यहाँ पर जो है आपका जो भी प्रॉपर्टी आपने ओपन, जैसे मैंने अभी ग्रिड ओपन की हुई है तो ग्रिड की प्रॉपर्टी यहाँ पे है। जब मैं यहाँ से कोई और ऑप्शन एक्टिवेट करूँगा तो उसकी प्रॉपर्टी यहाँ आ जाएगी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो प्लेट, प्लेट पे क्लिक करूँगा तो प्लेट में जो भी मॉडिफाई करना है, चेंज करना है, उसकी प्रॉपर्टी कहाँ पे आ जाएगी, यहाँ आ जाएगी, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ से भी आप ऑप्शन ले सकते हैं, व्यू के ऑप्शन है, बीम के, एनालाइज के हैं, और यहाँ पर भी काफ़ी ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हो। तो देरी ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। देखिए अब मेरे को इसको डिलीट करना है, ठीक है। डिलीट करने से पहले एक चीज़ हम समझते हैं, हमारे पास जो माउस का कर्सर है, जो कर्सर है माउस का, ये काफ़ी टाइप के होते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल क्योंकि बेसिक वीडियो है, फर्स्ट है, तो इसमें दो टाइप के कर्सर हम सीखते हैं। एक तो जो आपको दिखाई दे रहा है नॉर्मल कर्सर, ठीक है, ये मेंबर को सिलेक्ट करने में काम आता है, बीम्स को, देखो बीम और कॉलम दोनों को सिलेक्ट कर सकता है, ठीक है। सेकंड होता है हमारा नोड कर्सर, ये देख रहे हो आप नोड कर्सर, इसमें एक जॉइंट लगा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो केवल जॉइंट सेलेक्ट करेगा, अब ये बीम सेलेक्ट नहीं करेगा। और आप अब ई एस सी बटन दबा दोगे कीबोर्ड का, एस्केप बटन, तो कौन से कर्सर में पहुंच जाएगा हमारा ये, नॉर्मल कर्सर में, ठीक है। देखते हैं, एस्केप बटन दबाया तो नॉर्मल कर्सर आ गया। अब बीम सेलेक्ट हो जाएंगे, कीबोर्ड से डिलीट कर दो, ठीक है। तो सबसे पहले ग्रिड, उसकी प्रॉपर्टी आपके पास यहाँ पर है, यहाँ पर और आइकन है। अब स्टार्ट करते हैं हम कुछ बनाना, ठीक है, ठीक है। इसमें देखिए मैं ऐसा नहीं करूँगा कि एक एक टूल बता रहा हूँ, मैं कुछ बनाऊंगा, उस बनाने के दरमियान जो टूल हम यूज़ करेंगे उसको तभी हम सीखेंगे, ठीक है, और तभी उसे अच्छे से हम सीख सकते हैं। जैसे अभी हम एक सिंपल सपोर्टेड बीम बनाएंगे, उसको एनालाइज करेंगे और तो आपको उसमें कई सारे ऑप्शन पता चल जाएंगे। तो सबसे पहले प्रॉब्लम हम ले लेते हैं, एक एज्यूम कर लेते हैं प्रॉब्लम। एक बीम है आपके पास, ठीक है। सिंपल सपोर्टेड मतलब होता है कि एक फिक्स नहीं है, वो सिंपल सपोर्टेड है। एक तरफ आपके पिन सपोर्ट है और दूसरी तरफ आपके रोलर सपोर्ट है, ठीक है। ये ड्राइंग में बना रहा हूँ, फिर ये चली जाएगी जब मैं स्टैट पे काम करूँगा, तो आप याद रखना इसको, ठीक है। दस मीटर का बीम है, ठीक है, और इसमें एक लोड लगा हुआ है, पॉइंट लोड ट्वेंटी किलो न्यूटन का, ठीक है, और पाँच पाँच मीटर में सेंटर में लगा हुआ है। ड्राइंग में ठीक से नहीं बना पाया, लेकिन सेंटर में लगा हुआ है। आप ये सोच रहे होंगे कि वीडियो बनाते वक्त staad pro में ये ऐसे कलरफुल पेन कैसे आ रहा है। देखिए जो वीडियो रिकॉर्डर है कैमटेसिया में मैं वो यूज़ कर रहा हूँ, स्क्रीन रिकॉर्ड करता है वो, उसी के अंदर ऑप्शन शॉर्टकट की होता है। शॉर्टकट की प्रेस करते ही मेरा ये पेन आ जाता है और मैं कुछ भी लिखता हूँ यहाँ पे समझाने के लिए। उसके बाद दोबारा शॉर्टकट की प्रेस करता हूँ तो मैं staad pro पे आता हूँ, बनाना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो एक बीम हमें पता चला दस मीटर का, जिसमें एक पिन सपोर्ट है और एक रोलर सपोर्ट है और ट्वेंटी किलोमीटर का लोड लगा हुआ है, दस मीटर का स्पैन है। एक चीज़ और हम इसमें कर लेते हैं कि इसका जो क्रॉस सेक्शन है उसकी विड्थ है आपकी तीन सौ एम एम और उसकी डेप्थ है आपकी छः सौ एम एम, ठीक है। ये एक बार देख लीजिए आप, याद रहेगा ये, क्योंकि अभी ये चला जाएगा सारा डाटा जैसे ही मैं staad pro ऑन करूँगा, ठीक है। तो देख लीजिए, मेरे को याद है ये। स्टार्ट करते हैं, कंट्रोल मैं, मैं शॉर्टकट की प्रेस करूँगा, अब staad pro पे आते हैं, ठीक है। अब देखिए जो बीम बनाना है, हम सबसे पहले एक और चीज़ समझते हैं हम। जो भी आपको बीम, इसमें बीम और मेंबर एक ही चीज़ है, कॉलम को भी इसमें मेंबर बोलते हैं और बीम को भी मेंबर बोलते हैं। तो कॉलम और बीम जो भी बनेगा वो इस तरह से बनता है। इसको हम ब्लैक ले लेते हैं, एक मिनट, ब्लैक बी, सॉरी चलो नहीं हो रहा, ठीक है। एक डॉट होगी दिखाई देगी आपको ब्लैक कलर की, फिर एक लाइन दिखाई देगी, फिर एक ब्लैक डॉट दिखाई देगी। इस तरह से बीम और कॉलम इसमें शो होते हैं। वर्टिकल होगा तो कॉलम होगा, वर्टिकल होने से कॉलम नहीं होता। मैं बताऊंगा आपको कॉलम और बीम में क्या डिफरेंस है। अभी समझ लीजिए कि वर्टिकल कोई कॉलम मानते हैं, ये कॉलम है। तो इनमें क्या है देखिए आप, एक नोड है जिसे नोड बोलते हैं, जॉइंट या नोड, दूसरा जॉइंट, यानी कि एक मेंबर बनाने के लिए दो जॉइंट चाहिए, वन टू, और इसको बोलते हैं मेंबर, इसका भी नंबर वन है। तो दो जॉइंट्स हैं एक बीम को बनाने के लिए और उस मेंबर का नंबर है वन। इसमें भी दो जॉइंट है, वन टू, और मेंबर नंबर है वन। अगर इनको अलग अलग बनाते हैं, अगर एक साथ हम बनाते हैं ड्राइंग पर, तो ये वन टू ये हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा फोर और ये मेंबर नंबर टू, इस तरह से, ठीक है। अब इसको, अब हमें याद है आपको हमें बनाना था एक दस मीटर का बीम। तो देखो तरीके कितने सारे हैं बीम बनाने के, सारे तरीके समझाता हूँ मैं आपको। फर्स्ट है कि जब आप याद है आपको जब मैंने स्टार्ट किया था staad pro तो ऐड बीम पे क्लिक किया था तो माउस का कर्सर ऑटोमेटिक बीम बना रहा था, लेकिन अब वो हट चुका है स्कैप बटन से। अब वो ऑप्शन में लाना है तो यहाँ पे देखिए स्नैप नोट बटन, यहाँ पे क्लिक करूँगा, देखिए आ गया। और 10 मीटर का बीम था तो ज़ीरो, और ये 10 मीटर है, क्लिक, ये बन गया। नॉर्मल कर्सर, ये बन चुका है बीम। ग्रिड को यहाँ से हटा सकते हैं, प्रॉपर्टी क्लोज कर दोगे तो ग्रिड चली जाएगी। ये देखिए प्रॉपर्टी क्लोज करिए, ग्रिड। अब ये बीम टेढ़ा क्यों आ रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ पे एक्सिस जो है आइसोमेट्रिक व्यू है। इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर देखिए व्यू, यहाँ पे जो क्यूब है येलो कलर का, इसका फर्स्ट पोर्शन जो है सामने वाला फ्रंट पोर्शन येलो है, यानी कि फ्रंट व्यू है, देखिए सीधा हो गया। ये बैक व्यू है क्योंकि बैक पोर्शन येलो है, ये लेफ्ट, ये राइट, ये टॉप, ये बॉटम, ये आइसोमेट्रिक जो डिफॉल्ट था। तो फ्रंट व्यू में किया हमने, सीधा बन गया बीम। कितने मीटर का, दस मीटर का। कैसे पता करें वो भी जानते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक मेज़र करने का है, नोट टू नोट मेजर करता है। यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे क्लिक किया दस मीटर। इसी के बगल में एक आइकन है, इस पर क्लिक करेंगे तो हट जाएगा। तो ये बीम जो हमने बनाया किस चीज़ से, किसको यूज़ करके, ग्रिड को यूज़ करके। बहुत सारे तरीके हैं इस बीम को बनाने के लिए, ठीक है। लेकिन आज क्योंकि बेसिक है, हम ग्रिड स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ग्रिड इसके बाद एक होता है प्रोग्रामिंग के थ्रू भी हम बना सकते हैं इस बीम को, और दूसरा तरीका होता है आपका हम बना सकते हैं एक टूल के अकॉर्डिंग। तो फर्स्ट वीडियो, सेकंड वीडियो में हम प्रोग्रामिंग के थ्रू बनाएंगे, थर्ड वीडियो में हम या ऐसा करते हैं तीनों मेथड को अभी अप्लाई कर लेते हैं, क्योंकि सेकंड वीडियो में भी बेसिक सिखाना ठीक नहीं रहेगा। तो ठीक है, इसको डिलीट कर दूं, नॉर्मल कर्सर है, इसको सिलेक्ट किया, कीबोर्ड से डिलीट कर दिया। बनाया कैसे था अपने ग्रिड से। अच्छा, एक सवाल ये उठता है कि अब ग्रिड चली गई वो वापस कैसे आया, तो यहाँ पर देखिए आप क्लिक करेंगे तो ग्रिड वापस आ गई, और यहाँ पे क्लिक करेंगे ग्रिड गई, ठीक है। ग्रिड से बनाना आप सीख गए। न्यू प्रोजेक्ट करते हैं, ग्रिड आती है। दस मीटर से ज़्यादा का बीम बनाना तो ग्रिड को एडिट करना होगा, वो बाद में बताऊंगा, लेकिन अभी दस ही मीटर का था, डिफ़ॉल्ट ग्रिड दस मीटर की होती है, तो हमने बना लिया। अगर ग्रिड चली जाए तो यहाँ पे आइकन है। सेकंड मेथड है आपका कि आप यहाँ देखिए एडिटर है, ठीक, इस पे जाएंगे तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, ये कहीं सीखने को नहीं मिलेगी आपको। स्टैड एडिटर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आगे जाके आपको पता चलेगी। एडिटर यहाँ प्रोग्रामिंग के थ्रू सारा काम होता है। देखिए यहाँ कुछ डाटा लिखा हुआ है, ठीक है। स्पेस स्ट्रक्चर हमने सेलेक्ट किया था, इंजीनियर की इंफॉर्मेशन कुछ डालनी है तो नहीं डाली है, वो यहाँ पे डालेंगे। इनपुट विड्थ 79 इस डायरेक्शन में करेक्टर लेता है 79 और उसके बाद फिनिश। तो जो भी प्रोग्राम हमें लिखना है वो किसके बीच में लिखना है, विड्थ 79 एंटर मार के और फिनिश, इन दोनों के बीच में, यानी कि हमें जो भी प्रोग्राम लिखना है वो यहाँ लिखना है, ठीक है। अभी हमें क्या बनाना है समझ लीजिए, इसे ब्लू कलर ले लेते हैं। एक बीम बनाना था हमें, ठीक है, 10 मीटर का। अगर इस जॉइंट को हम माने कि ओरिजिन पे है तो इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, 0 0 0, एक्स वाई जेड 0। और अगर ये एक्स डायरेक्शन में है तो इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, एक्स होगा 10, वाई होगा 0, जेड होगा 0, यही होगा। तो इस नोड का नंबर क्या है 1, इसका नंबर क्या है 2, और मेंबर का नंबर क्या है हमारा 1। इसको थोड़ा सा याद रखना है, चला जाएगा जैसे ही मैं वापस आऊँगा staad pro पे। देखिए मैंने यहाँ पे लिखा, टाइप किया joint coordinate, enter, joint number 1, joint number 1 के कोऑर्डिनेट क्या थे, space 0 space 0 space 0, enter. Joint number 2 क्या था, जॉइंट नंबर 2 का 10 0 0। सेव करके एक बार चेक करते हैं क्या जॉइंट बन चुके हैं। देखिए यहाँ पे दो जॉइंट बन चुके हैं और फ्रंट व्यू पे जाएंगे तो ये सीधे हो जाएंगे दो। इनके बीच का मेंबर बनाना है हमें अब। देखिए वो मेंबर कैसे बनेगा। एडिटर में जाते हैं, यहाँ पे मैं लिखता हूँ मेंबर इंसिडेंस, एंटर। मेंबर का नंबर क्या था याद है आपको, 1, एक ही मेंबर है। स्पेस, वो कौन से जॉइंट से कनेक्ट है, सबसे पहले वो जॉइंट नंबर 1 से कनेक्ट है, फिर वो कौन से जॉइंट पे फिनिश हो रहा है मेंबर, जॉइंट नंबर 2 पे। सेव क्लोज, देखिए बन चुका है। ठीक है, एक तो आपने देखो, एक तो आपने ग्रिड से बनाया और एक बना एडिटर से। अब तो ये सिंपल एक 10 मीटर का बीम है, एक बिल्डिंग है, एक फ्रेम है, बहुत सारे बीम कॉलम है, तो एडिटर से कैसे बनाएंगे, ग्रिड से कैसे बनाएंगे, और ग्रिड और एडिटर के अलावा भी और भी मेथड हैं जो आगे की सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे। तो इस सीरीज़ को देखना ना भूलें और आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, जिससे आपको आगे के नोटिफिकेशन मिल चुके, मिल सकें। इसी वीडियो को सेम यही वीडियो इंग्लिश में भी मैं अपलोड करूंगा और उसके बाद सेकंड वीडियो विद इन एक वीक के अंदर अंदर पूरी सीरीज़ मेरे को फिनिश करनी है staad pro की। उसके बाद ETABS की, सैप, एनसिस, अबाकस, टेक्ला, रेविट, AutoCAD, इन सब की सीरीज़ स्टार्ट करनी है और फिनिश करनी है basic to advance, Hindi English दोनों लैंग्वेज में। ठीक है, तो ये बन चुका है। नेक्स्ट स्टेप क्या था हमारा, इसको यहाँ से हम सीधा कर लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप था हमारा यहाँ पे पिन सपोर्ट लगाना और यहाँ पर रोलर सपोर्ट लगाना। ठीक है, चलो ये करते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन है, यहाँ पे एक जनरल ऑप्शन है। जनरल पे क्लिक करते के साथ यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आ गए अलग जनरल के। ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखिए, ज्योमेट्री पे क्लिक करूंगा तो ज्योमेट्री से रिलेटेड ऑप्शन आ जाएंगे। ठीक है, तो मैंने जनरल पे क्लिक किया, उससे रिलेटेड ऑप्शन आ गए। इसमें दिख रहा है आपको एक सपोर्ट। ठीक है, मैंने क्या कहा था, अगर यहाँ पे क्लिक करूंगा तो सपोर्ट से रिलेटेड डाटा यहाँ आ जाएगा आपका। ठीक है, तो मैंने सपोर्ट पे क्लिक किया और यहाँ सपोर्ट का डाटा आ गया। अब यहाँ पे आ रहा है क्रिएट, एक सपोर्ट पहले से इसका नाम है एस वन और उसका डिस्क्रिप्शन क्या है, नो सपोर्ट, यानी कि सपोर्ट हटाने के लिए। क्रिएट पे क्लिक किया मैंने, एक विंडो खुल गई, यहाँ पे पहला लिखा है फिक्स सपोर्ट, सेकंड है पिन, हमें पिन बनानी है और हमने यहाँ पे ऐड पे क्लिक किया तो एस टू आ गई पिन सपोर्ट। दोबारा मैंने क्लिक किया क्रिएट, यहाँ पे फिक्स है, पिन है, फिक्स बट है, एनफोर्स है, इतनी सारी है, लेकिन इसमें रोलर तो कहीं दिखाई नहीं दे रही। रोलर वीडियो कैसे आएगी, रोलर सपोर्ट कैसे आएगी? तो रोलर सपोर्ट staad pro में नहीं है, वो हमें बनानी पड़ेगी। रोलर सपोर्ट में आपको याद हो तो एक ही रिएक्शन डेवलप होती है वाई डायरेक्शन में। अगर इस तरह से रिएक्शन है तो हम क्या करेंगे, फिक्स सपोर्ट लेंगे, उसको मॉडिफाई करेंगे रोलर में। तो फिक्स बट, ठीक है, फिक्स में छः रिएक्शन होती हैं, ये रही आपकी छः रिएक्शन। अगर मैं इन छः में से सबको जीरो कर दूं, केवल एफ वाई को छोड़ दूं, तो ये क्या बन जाएगी, रोलर। तो मैंने एफ वाई को छोड़ा और सब पे जिस पे क्लिक करे वो जीरो होती जा रही है, ठीक है, यानी कि ये ज़ीरो हो गई, ये ज़ीरो हो गई, ये ज़ीरो हो गई, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो, बची कौन सी, एफ वाई। तो ये क्या बन गई, रोलर। ऐड कर लिया। तो तीन सपोर्ट है, एस वन पहले से सपोर्ट हटाने के लिए, एस टू है आपकी पिन, एस थ्री है आपकी रोलर। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, किसी भी सपोर्ट को, लोड को, प्रॉपर्टी को बीम के ऊपर अप्लाई करना है हमें, किसी भी चीज़ को बीम के ऊपर अप्लाई करना है तो उसके लिए है हमारे पास चार मेथड, सेम मेथड है हर चीज़ के लिए, ये रहे चार। फर्स्ट मेथड क्या है, असाइन टू सिलेक्टेड नोड, यानी जिस नोड को आप सिलेक्ट करोगे उसी पे ये प्रॉपर्टी जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सा लगाना है, पिन, कौन से जॉइंट पे लगाना है, इस वाले जॉइंट पे, इसको सिलेक्ट करना है जॉइंट को। देखिए जैसे ही मैंने पिन सपोर्ट पे क्लिक किया, मेरा कर्सर कैसा हो गया, नोड कर्सर। अब मैंने इस जॉइंट को सिलेक्ट कर लिया, देखो रेड हो गया। अब असाइन पे क्लिक करूंगा तो ये प्रॉपर्टी, असाइन पे क्लिक करूंगा तो ये प्रॉपर्टी कहाँ जाएगी, यहाँ पे, ठीक है। असाइन पे क्लिक किया, लग गई, ठीक है। इसी तरह हमने रोलर पे क्लिक किया, यहाँ क्लिक किया और असाइन कर दिया, यहाँ पे रोलर लग गई, ठीक है। अब इसके बाद ये तीन ऑप्शन हो रहा है। देखिए असाइन टू व्यू अगर मैं करता, सपोर्ट सेलेक्ट करता पिन और असाइन टू व्यू पे क्लिक करके अगर मैं असाइन करता, यानी कि सपोर्ट सेलेक्ट करी टू, मेथड क्लिक किया असाइन टू व्यू, क्लिक किया असाइन पे, तो जितने भी नोट्स हैं सब पे सपोर्ट लग जाती है। व्यू जितने भी हमें सपोर्ट दिखाई दे रही है पॉइंट। अगर मैं ये वाला ऑप्शन लेता यूज़ कर्सर, तो एक बार यूज़ करके देख लेते हैं, ठीक है। इन नो सपोर्ट से क्या होगा, इस पर क्लिक करके असाइन किया, हटा दिया, इस पर क्लिक करके असाइन किया, हटा दिया। तो support pin second method use करते हैं तो दोनों जगह पिन लग जाएगी, समझ गया आप। नो सपोर्ट करके असाइन टू व्यू करते हो तो दोनों एक साथ हट जाएंगी, ठीक है। अगर कर्सर यूज़ करके करता हूँ तो जहाँ क्लिक करूँगा मैं वहाँ पे सपोर्ट लगेगी, ठीक है। और अगर मैं फोर्थ मेथड स्टार्ट करता हूँ तो ये पूछ रहा है कि कहाँ लगानी है ये सपोर्ट, रोलर सपोर्ट कहाँ लगानी है। तो इस जॉइंट का नंबर क्या था आपका, जॉइंट नंबर टू, तो यहाँ पे डालना है टू, टू पे लगा दो भाई ये सपोर्ट और असाइन, सॉरी ये सपोर्ट लग गई। तो ये चार मेथड है, सपोर्ट लग चुकी है। नेक्स्ट आपका क्या था, बीम बन चुका है, सपोर्ट लग चुकी है। उसके बाद है आपको प्रॉपर्टी देनी है कंक्रीट, और इसका सेक्शन 600 बाय 300 था, आपको याद हो तो। उसके बाद इसमें लोड देना है, ठीक है।
तो सपोर्ट के नीचे है लोड, लोड पे क्लिक करते ही प्रॉपर्टी कहाँ जाएगी, यहाँ देखें, ध्यान से देखिएगा, लोड ये आ गई। यहाँ पे क्लिक करना है लोड केस पे, एक केस बनाना पड़ेगा पहले, सॉरी लोड नहीं लगा रहे ना, प्रॉपर्टी लगाना था हमें पहले, तो लोड को भी यहीं रोकते हैं। सबसे पहले प्रॉपर्टी, ये रहा प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आ जाएगी, देखिए प्रॉपर्टी, और देखिए यहाँ के ऑप्शन चेंज हो जाएंगे, प्रॉपर्टी और ये हो गए चेंज, ठीक है। यहाँ पे एक डिफाइन, डिफाइन पे क्लिक करेंगे, शेप किस तरह की लेनी है आपको, क्रॉस सेक्शन की रेक्टेंगल, डेप्थ कितनी थी आपकी जीरो पॉइंट सिक्स छः सौ एम एम और विड्थ थी जीरो थ्री, कंक्रीट मटेरियल ऐड किया, क्लोज, यहाँ पे ये आ गई प्रॉपर्टी, इसको अप्लाई करना है हमें बीम के ऊपर। तो कैसे करेंगे, वही चार ऑप्शन, असाइन टू व्यू कर देते हैं, असाइन, ये प्रॉपर्टी आ चुकी है, ठीक है। अब जाते हैं हम लोड पे, थोड़ा फास्ट इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि धीरे बताने बोरिंग हो जाती है, कुछ लोगों को आता है पहले से, कुछ चीज़ें सीखनी है बस। तो लोड एंड डेफिनेशन पे क्लिक किया, यहाँ पे प्रॉपर्टी आ गई, लोड केस पे क्लिक किया, ऐड किया। तो लोड केस में सबसे पहले बताना होगा जो लोड लगाया है 20 किलो न्यूटन का, वो डेड है, लाइव है, विंड लोड है, अर्थक्वेक लोड है, किस टाइप का लोड है। तो मैंने यहाँ डेड क्लिक किया और टाइप डेड, ऐड क्लोज, यहाँ देखिए डेड लोड आ गया। अब इस पर क्लिक करेंगे फिर ऐड करेंगे। अब ये बहुत सारे लोड है, ठीक है, सेल्फ फिट सबके बारे में बाद में बताऊंगा, पहले आपको एक बात बता दूं, ये जॉइंट है, नोड बोलते हैं इसको, मेंबर बोलते हैं। तो वो लोड किस पे लग रहा है, मेंबर पे, तो यहाँ क्या लेंगे हम, मेंबर लोड। अब मेंबर के अंदर बहुत सारे आपने पढ़े होंगे, U D L, U V L, point load, movement, ये सब, प्रेशर। तो हमें क्या लगाना है, पॉइंट लोड, इसको बोलते हैं कंसंट्रेटेड फोर्स, ये लगा दिया। कितना है, माइनस मतलब डाउनवर्ड 20 आपका इंटेंसिटी है। डी वन डी टू को बाद में डिस्कस करेंगे। डायरेक्शन आपकी जी वाई है, ग्लोबल वाई, ठीक है। जी वाई का मतलब है डाउनवर्ड वाई डायरेक्शन और माइनस से डाउनवर्ड होगा, ठीक है। जी वाई का मतलब है वर्टिकल डायरेक्शन, ठीक है, वो ऊपर भी हो सकती है, अपवर्ड भी और डाउनवर्ड भी। नेगेटिव लगा दिया तो डाउनवर्ड होगी, ठीक है। ऐड किया, क्लोज, अब इसको हमने असाइन कर दिया, ये आ गया, ठीक है। अब थोड़ी सी वीडियो लेंथी हो जाएगी क्योंकि कुछ चीज़ें से समझाने। देखिए माउस के स्क्रॉल में घुमा रहा हूँ तो बीम तो छोटा हो रहा है, पर जो लोड का एरो है वो बहुत ही बड़ा जा रहा है, बहुत बड़ा जा रहा है, इतना बड़ा एरो। एरो ठीक करना है, यहाँ पे जाना है आपको इस आइकन पे, यहाँ पे स्केल, स्केल में अप्लाई इमीडिएटली क्लिक कीजिए, साइड में रखिए। ये क्या है, पॉइंट फोर्स, तो पॉइंट फोर्स की वैल्यू को बढ़ाते हैं हम, देखिए ये हो गया, ओके, अपने हिसाब से कर लीजिए। शिफ्ट प्लस वी प्रेस करेंगे तो लोड की वैल्यू आ जाएगी। ये आपका देखिए जो प्रॉब्लम थी हमारी बन चुकी है। इसको एनालाइज करना है तो एनालाइज एंड प्रिंट पे पहले जो भी स्ट्रक्चर आप staad pro बनाएंगे सबसे लास्ट में एक स्टेप जरूर करना है कि यहाँ पे एनालाइज एंड प्रिंट पे करना है, ऑल पे क्लिक करना है और ऐड करना है, ठीक है। कहाँ जाना है आपको, एनालाइज एंड प्रिंट, ये विंडो आ जाएगी, इसमें क्लिक करना है ऑल पे और उसके बाद ऐड पे। ये इतने सारे ऑप्शन क्या हैं, ये इतने सारे क्या हैं और ऑल पे ही क्यों क्लिक करना है, सब नेक्स्ट वीडियो पे एक एक चीज़ बताई जाएगी, डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल समझिए कि एनालाइज करने के लिए ये करना होता है, ऐड क्लोज, और यहाँ ऊपर जाएंगे तो एनालाइज है, ज़ीरो एरर। वार्निंग टू क्या है, नेक्स्ट वीडियो में कोई वार्निंग नहीं है, बस वो बता रहा है कि आपने सपोर्ट लगाई है, एक बार चेक कर लो, ठीक है, डन। ये एनालाइज हो गया। डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए शियर में ये है आपका बेंडिंग मोमेंट फिफ्टी हो रहा है मैक्सिमम, और वाई पे क्लिक करेंगे शियर पे तो शियर फोर्स डायग्राम, डिफ्लेक्शन पे लोकल वाई करेंगे तो ये आपका डिफ्लेक्शन डायग्राम। अगर आपको यहाँ पे देखना है तो ये देखिए मूवमेंट इन जेड डायरेक्शन, ये मूवमेंट डायग्राम है, shear in Y direction shear force diagram है, और ये डिफ्लेक्शन है आपका, ठीक है। तो ये थी आपकी बेसिक वीडियो, ADVANCE वीडियो भी बनेगी, बेसिक टू ADVANCE धीरे धीरे चलेंगे। लेकिन अगर आपको अपने प्रोजेक्ट या किसी चीज़ के लिए आपको ज़रूरत है किसी वीडियो की, कोई चीज़ समझने की, steel design, concrete design, wind load, earthquake load, तो आप कमेंट कीजिए किस सॉफ्टवेयर में, ETABS में, सैप में, एनसीसी में, टेकला में, अबाकस में, AutoCAD, रिविट, जिस भी सॉफ्टवेयर में आपको हेल्प चाहिए किसी प्रोजेक्ट के लिए तो कमेंट करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और मैं उस जल्द से जल्द विद इन टू डेज़ वो वीडियो बना दूंगा। Thank you. आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।